दोस्तों जैमा भारती दोस्तों हमेशा हमारे दिमाद में ये बात आती होगी कि यूरिया, केमिकल, पेस्टिसाइड, एडल्ट्रेशन, मिलावट ये सारी चीज़े ऐसी हैं अगर ये देश में हो रही है तो सरकार इसको रोपती क्यों नहीं है बड़ा असान है उसको जेल में डाल दे, तो मिलावट अपने आप उख जाएगी आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जितना सरल ये कहने में लगता है उतना सरल ये होता नहीं आज की इस वीडियो में हम जानेंगे क्यों सरकार आपको जहर खिलाने पर मजबूर है क्यूं सरकार अगर चाहे भी तो भी आपके घर के अंदर शुद अन वो नहीं पहुचा सकती और ऐसा कौन सा तरीका है जिससे आप अपने परिवार को शुद अन, शुद जल और शुद वायू परदान कर सकते हैं आज की इस वीडियो में हम इस चीज के ओपर चिंतन करेंगे और थोड़ा समझेंगे के सामने क्या क्या प्रॉब्लम है जिनका समाधान सरकार चाहे भी तो नहीं कर सकती दिसमबर 2020 में हम यह और वीडियो बना रही हैं खाली का इंसिडेंट है आपके दिमान में लेकर आता हूँ एक संग्यान में लेकर आता हूँ आपको समझ में आएगा 25 सेप्टेंबर को न्यूस पेपर में एक रिपोर्ट आई जो भी न्यूस पेपर मों 25 सेप्टेंबर 2020 के आप देख सकते हैं और उसके अदर सभी न्यूस पेपर्स ने एक बात कही कि FSCI देश की जो Food Regulation Authority है उसने इठाना है कि अग वो मिलावट के खिलाफ कड़े कदम उठाएगी और इसके तहत एक अक्तूबर 2020 को FSCI ने अपनी गाइडलाइस जारी की और उन गाइडलाइस में FSCI ने ये कहा कि अब तक देश में जितना भी तेल तेल का जितना भी उत्पादन हो रहा था जो खाते समगरी में हमारे घरों में सरसों का तेल इस्तमाल होता है रिफाइंड ओयल इस्तमाल होता है आपको ये जानके हैरानी होगी कि उसके अंदर by law कानूनी तोर पर 20% के वेलिटेबल ओयल्स की mixing या blending करना allowed है ये हमारे कानूनों में कहने का अर्थ क्या है कि सरसों का वीज मैं रखूंगा प्रेस करूंगा जो तेल लिकलेगा वैसे तो ये तेल शुद नहीं आता हमारे पास इसके लिए लीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो लिंक होगा या या यूट्यूब पे जाके सीधा टाइप करिए वाक्षी रिफाइंड ओयल तो आपको तेल की सच्चा ही पता चल जाएगी जो तेल आपके घर में सोटार है फिर भी मान लो जो भी वो तेल आ रहा है उसके अंदर कानूनी तोर पर लीगल है कि उस तेल के अंदर 20 परतीशत तक पाम ओयल को मिक्स किया जा सकता है ये पिछले 40-50 सालों से जब से रिफाइंड ओयल हमारे घरों में आ रहे हैं तब से सरकार के द्वारा प्रमाणित था अब सरकार के पास में रिपोर्ट्स तो हाती हैं और उनको ये भी पताएं कि जो पाम ओयल है वो शरीर के लिए हाली का रहा के नुपसांदा है कि अच्छी चीज़ नहीं है तो सरकार में और FSCI नहीं ये सोचा कि वह 30-40 साल में जो हुआ सो हुआ अब हम ये मिक्सिंग को रोकेंगे पाम ओयल की अडिल्ट्रेशन पाम ओयल की जो मिक्सिंग पर ब्लेंडिंग है ये हमारे तेलों के अंदर सही नहीं है तो 1 अक्तूबर 2020 को FSCI नहीं गाड़ नहीं पास करी कि अब से देश में जितना तेल का उत्पादन हो रहा है उसमें किसी भी तरह के किसी दूसरे वेजेटेबल ओयल की ब्लेंडिंग नहीं की जाएगी तो सरकार और FSCI ने आपकी सेहत का ध्यान रखते हुए एक बहुत उंदा और भड़िया कदम उन्होंने उठाया शुद तेल देना चाहते हैं और घिलाना चाहते हैं आपको यह याप भी चाहते हैं कि हमें शुद तेल मिल जाए धेड़ महीने के अंदर अंदर दो कारवाईया हुई सरकार के खिलाफ FSCI के खिलाफ जो तेल किया उत्पादन करने वाली कंपनिया थी उन्होंने सुप्रीम कोट का दरवाजा खटखटाया और उन्होंने दो क्लेम्स इसके उपर की इस जो इन्होंने जो अपनी गाइडलाइन से लेका आई पहली बात उन्होंने ये कहा कि भैया सरसो का तेल क्योंकि आपने ये ब्लेंडिंग रोग दी इसी लिए 120 रुपे 130 रुपे लिटर से वो शूट अप करके 180 रुपे लिटर चला गया इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है कि अगर बिना मिक्सिंग के मैं तेल देने पे माध्य हूँगा आपको अगर मैं बिना palm oil की mixing करे हुए आपको तेल लेकर आना चाहता हूँ तो normal market में भी उसका हमूले 180-190 रूपे लिटर से कम नहीं हो सकता आज December 2020 के अंदर market में निकल जाएए तेल के batch जो है चेक करिए 180-190 रूपे लिटर कैसे price हो गया क्योंकि सरकार ने यह बातें कर दिया कि अब आप registration नहीं करेंगे और आप blending नहीं करेंगे जैसे ने शूट अप करा companies ने जाकर सुप्रीम कोड का दरवाजा खटटाया कि देश का गरीब क्या खाएगा हमारे डेश के गरीब जो है वो 120 रूपे लिटर का ही तेल अफोर्ट नहीं कर सकते 180 रूपे लिटर का सरसो का तेल जो हर घर में इस्तमाल होता है गरीब क्या खाएगा और FSCI और सरकार को मजबूर होकर अपनी guideline को वापिस लेना पड़ा आप समझ सकते हैं सरकार जानती है FSCI जानती है कि ये जो vegetable oil की blending है ये आपकी सिर्थ के लिए हानिका रगे लेकिन सरकार और FSCI इसको देख कर नजर अंदास करने पर सिर्फ इसलिए मजबूर है क्योंकि जो इस adaptation को ना करके जो prices के high होंगे उससे कहीं देश का गरीब जो है वो जरूर से ज़ादा परिशान ना हो जाए इसे बोलते हैं मजबूरी और अपने घरों के अंदर बैटकर हमें एक मिनट में बोल देते हैं ऐसा करना चाहिए सरकार को तो बड़ा असान नहीं करना इतना असान नहीं है करना जो कंपनियों ने सुप्रीम कोर्ट का दर्वाजा कटटाया था उन्होंने एक दलीलोर दी कि सर आपने एक आए के कक्तुबर 2020 को गाइड लैन जो हो जारी कर दी हमने जो हजारों लिटर पाम ओयल के इंपोर्ट कर रखा है जो हम ब्लेंडिंग अब भी करेंगे अपने ओयल के अंदर इस पाम ओयल का क्या करेंगे इसका नुकसान कौन भुगतेगा तो इसी लिए FSA, SIIE और सरकार को अपनी डारेक्शन को वापिस लेना पड़ा अब इस में से समझने वाली बात क्या है समझने वाली बात ये है बाजार में मिलने वाला तेल खाना हमारी मजबूरी है वो हमारे लिए स्वास्ते वर्दक हो ना तो ये तेल का उत्पादन करने वाले कंपनी मानती है ना इस देश की Food Regulation Authority मानती है और ना ही ये सरकार आपको खिलाना चाती तो इसी लिए मेरी हाफ से हाथ जोड़ कर बिनती है परधान मंत्री जी की Maxim वीडियो में मैं यही बोता हूँ परधान मंत्री जी की एक बात ये सबसे बड़ा सब्ते है जिस दिन हम इसको Ground Level पे इंप्लिमेंट करने में कामयाब हो गए हम इस पूरे के पूरे एडल्टरिशन के चक्र से भाहर निकल जाएंगे Be Vocal for Local आपके आसपास जो इनसान शुद तेल निकाल कर आपको दे रहा है ऐसे एक इमानदार महनती इनसान पर आपको भरोसा करना है हम में से कोई एक इनसान ये कारे करना शुरू कर दे और उसके आसपास के लोग उसको समर्थन देने लग जाएं आपके घर में आपके बच्चों तक शुद तेल पहुँचना शुरू हो जाएगा ये जो घटिया तेल, mixin वाला तेल खा कह कर आपने अपने घुटने खतम कर लिए हैं ये जो mixing वाला तेल खा कह कर ये हार्ट की हम 레ju करवा रहे हैं दिन रात विश्वास कीजिए इससे हम बाहर निकल जाएंगे इसका मंदरी यह गो वोकल फॉर लोकल अगर आप यह काम कर सकते हैं तो खुद आगे बढ़की यह काम करें क्योंकि देश की सरकार और देश की जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है यह चाहा कर भी आपको वो कहते हैं विश्वास सरकल है उससे बाहर नहीं निकाल सकती उसमें प्रयास करती है لیکिन कामे अब नहीं हो सकती आप चाहेंगे तो इससे बाहर निकल सकते हैं उसका तरीका मैंने आपको बताया सिंपल तरीका है इस ओडियो को देखने वाले अगर आप है और आपको लगता है कि आप तेल का गारोबार कर सकते हैं आपको सिर्फ ये कहना है मैंने ये तेल का बीज रखा इसको प्रेस करा जो तेल निकला ही मैं आपको दे रहाँ इसका मूले मार्केट से थोड़ा जाद है लेकिन ये शुल्ध है और अगर आपके आसपास कोई इनसान इस प्रकार का काम शुलू करता है तो तुरंत जाकर उससे संपर्ख करना उसको आशवासन देना कि हम तेरे साथ है तो महनत इमानदारी से काम कर ये तेल हम खरीदेंगे पूरे देश में अगर ये मुहीम शुलू हो गई तो हम आटोमेटिकल इस विश्य संक्रसे बाहर निकल जाएएगे गो वोकल, फौर लोकल, बी वोकल, फोर लोकल ये मंतर है जिससे आप इस विश्य संक्रसे बाहर निकल सकतेगे दूसरा भी कई मा दिमाग में प्रशना आता होगा अब तो हमारे बेनिविशीज नहीं पूचते लेकिन पहले भी बहुत पूचते ले यूरिया केमिकल पेस्टिसाइट इतना खेतों के अंदर डल रहा है सरकार चाहे तो कड़े बीम कल बना दे यूरिया केमिकल पेस्टिसाइट डालना बंद कर देगी जब डालना बंद कर देगी तो जहर होगा नहीं, जहर होगा नहीं तो शुद्धी अनुत्पन होगा अपने ड्रॉइंग रूम में बैट कर ये कहना बहुत हसान है मान कर देखिए सरकार ने करकल आपकी ये बात मान ली तो होगा क्या यूरिया केमिकल पैस्टिस है, जिस दिन आपने बैन कर दिया उस दिन हमारे खेतों के अंदर उगने वाली फसल तकरीबन 60% तक रिड्यूस हो जाएगी 50% तो सीधा सीधा है, जैसे ही आप और्गानिक पे शिफ्ट करते हैं पहले 3 साल तक आपको लगातार फसल जो है वो ड्रॉप करती है और 50% तक 10 तन या 10 मन जहीं, जहां से जितना अनाज निकलना था, उसमें से किवर 5 तन निकलेगा क्या देश तयार है, जितना अनाज हमारे देश में उत्पन होता है, उससे आधा अनाज अगले 3 साल तक खाने के लिए तो कैसे बेहन कर देए यूरिया केमितल पैसियर सरकार तरीका क्या है, बी वोकल, फोर्ड लोकल अगर आप किसान है और आप मेरी ये वीडियो देख पा रहे हैं तो अपने खेत को, छोटा सा खेत है, उसी को कनवर्ट करना शुरू करिए, थोड़ा-थोड़ा करके करिए इस साल मैंने यूरिया केमिकल पैसियर थोड़ा कम डाला, देशी गाएं का गोबर थोड़ा जादा डाला आसपास लोगों में परचार करिये, बोलिए मैं आपके बच्चों को यूरिया केमिकल पैसियर नहीं खिलाना चाहता मैंने देशी गाएं के गोगर के साथ खेती करने शुरू कर दिये, क्रिपया करके मेरा समर्थन करिए, अनाज अपने घर में लेकर जाएगे। और अगर आप भूबोगता हैं, तो मार्केट की यूरिया केमिकल पैस्टियाटी के अनाज के बजाएद पहले उस किसान को समर्थन दीजिए, जो आपके आसपास ये शुदर नुगार है। निसीब होगा, और जो इनसान इसको कर लेगा, वो अपने घर में और्गैनिक ले आएगा, जो इनसान इसको नहीं कर पाएगा, वो कभी भी अपने बच्चों को सुरक्षत अन नहीं खिला पाएगा। सरकार और Regulatory Authority मजबूर है कि वो आपके धाली से जहर को नहीं हटा सकी, हाँ जोड़कर आपसे विंती है, अपने बच्चों को इस जहर से बचाईए, बीवोकल, फोर्मोकल, भारत वंदे मा करो। हुआ है